हेलो गाईज, तेक्नीज के ने एपिस्टोड में आकास स्वागर से आज की पहली न्यूज रियल्मी की तरह उसे है कज रियल्मी ने कंफर्म कर दिया है कि वो लोग 25 में को अपने 8 न्यू प्रोड़क्स चाइना में लौंच करने वाले है और इन सभी प्रोड़क्स में वो लोग अपना पहला गेमिंग स्मार्टफोन भी लौंच करने वाले है और इस गेमिंग स्मार्टफोन का कोड नेम है ब्लेड रनर इसका एक फोटोग्राफ भी सामने आचुका है जो कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ चाहसे यह पना चलता है कि इस फोन में हमें कोड रियर केमरास मिलने वाले है और यह फोन ग्लास एंड मेटल डिजाइन में 25 में को लौंच होने वाला है और भी काफी साथे प्रोड़क्स इसी इवेंट में लौंच होने वाले है टोटो स्टोप क्या आप लोग डियर्मी के इन सभी प्रोड़क्स के लिए एकसाइकेड हो या फिर नहीं आपको मुझे कामेंट सेक्शन में ज़रूर बटा सकते है अगली न्यूज आइकू गितरा उससे है ट्राज आइकू जेडवन के कुछ फोटोग्राफ्स लिख हो चुके है जिससे ये पड़ना चलता है कि आइकू जेडवन की डिजाइन आइकू नियो ठरी जैसी ही होने वाली है जिसमें हमें ट्रिपर डियर केमेरास मिलने वाले है और इस फोन का N22 स्कोर भी सामने आ चुका है और इस फोन का N22 स्कोर पांच लाग तीस हजा से बीज ज्यादा है और ये स्कोर मीडिया टेक के प्रोसेसर के लिए बहुती अच्छा स्कोर है और ये फोन 19 मेगो चाइना में लॉंच होने वाला है तो डोस्तो गल Poco ने लॉंच किया आपना नया फोन जिसका नाम है Poco F2 Pro और ये फोन Redmi K30 Pro 5G का री ब्रांडेड वर्जन ही है सेम टू सेम फोन ये उठोने लॉंच कर दिया है और इसकी प्राइस इनो ने रखी है 41,000 रुपीस ये प्राइस यूरोप मार्केट के लिए है इंडिया में जब ये लॉंच होगा तब इसकी प्राइस इतनी ज्यादा नहीं होगी बट ये फोन री ब्रांडेड वर्जन ही है Redmi K30 Pro का तो डोस्तो आपको Redmi K30 Pro का री ब्रांडेड वर्जन यानि कि Poco F2 Pro कैसा लगा आपको मुझे comment section में जरूर बटा सकते है और डोस्तो अगर आपको मेरी ये take news पसंद आ रही है तो वीडियो को जरूर लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करना अगली न्यूज ओनर की ट्राउस से है तो आज ओनर ने confirm कर दिया है कि ओनर एक्स 10 में हमें 90Hz refresh rate वाली display मिलने वाली है और ये display में हमें 180Hz touch sampling rate भी मिलने वाला है और आज ओनर एक्स 10 की price leak हो चुकी है और परना चला है कि इस phone की starting price होने वाली है 2299,91 यानि की करीबन 24,000 रूपीज तो रोस्टो अगर ये phone 24,000 रूपीज में owner launch करता है तो आपको क्या लगता है कि ये phone भीग पाएगा या पिर आपको लगता है कि owner को इसकी price थोड़ी कम कर लेनी चाहिए आप वो मुझे comment section में जरूर बटा सकते है तो रोस्टो कुछ दिन पहले मैंने आपको कहा था कि MIUI 12 19th में को globally launch होने वाला है बट साव मीने अभी उसकी launch date नहीं की थी बट आज साव मीने नहीं कर दिया है कि ये MIUI 12 globally launch होने वाला है 19th में को ही तो डोस्टो अगर आप एसी exclusive news सुनना चाहते हो तो आप मेरी चैनल को जरूर सब्स्राइब कर लेना और बेर लाइकन पर और नोटिफिकरसन भी क्लिक कर लेना अगली न्यूज ओपो की द्रावस से है तो ओपो ने confirm कर दिया है कि वो लोग गोपो फाइंड एकस्टू सीरीज को इंडिया में सुन लॉंच करने वाले है और इसका प्रोटक पेज भी एमेजोन पर लाइव हो चुका है और बटा चला है कि यह फोन 18th या फिर 19th में को इंडिया में लॉंच होने वाला है तो दोस्टो क्या आप लोग इस स्मार्टफोन के लिए एकसाइटेड हो या फिर नहीं आपको मुझे कमेंन सेक्शन में ज़रू बटा सकते है तो दोस्टो आज Redmi Note 8, Redmi 8 & Redmi 8 8 Dual की इंडियन प्राइज इंक्रीज हो चुकी है और यह तीनोफनक की प्राइज कितनी इंक्रीज हूई है मैं आपको बटाता हूँ Redmi Note 8 की प्राइज हो चुकी है 500 रुपीज रेड्मी 8 & Redmi 8 8 Duaal की प्राइज 300 रुपे इंक्रीज हो चुकी है तो यह टीनो फोन की प्राइज इंडिया में इंक्रीज हो चुकी है क्योंकि हमें पता ही है जी इंक्रीज हो चुका है स्मार्फोन पर इसलिए यह फोन की भी प्राइज इंक्रीज कर दी है रेडमीन है, अगली न्यूज हुआवे की तरह उससे है, तो आज हुआवे ने अपना नया ट्रूली वाइलेस एरफोन इन्या में लोंज कर दिया है, जिसका नाम है हुआवे फ्री बर्ट्स 3, इसमें हमें कीरीन A1 चिपसेट भी मिलता है, और इस एरफोन की प्राइस हुआवे ने रखी है 12,990 रूपीज, तो आपको इस एरफोन की प्राइस कैसी लगी, आपको मुझे कमें सेक्शन में ज़रूर बटा सकते हैं, तो आज की आखरी खबर है ROG C2F के बारे में, तो आज ROG C2F ने 100 million downloads कम्प्लीट कर लिये हैं और ये downloads उन्होंने कम्प्लीट कर लिये हैं C41 days में, तो दोस्टों क्या आप लोग ROG C2F को यूज करते हो, या पिनाहीं आपको मुझे ज़रूर बटाना कमेंट सेक्शन में, तो दोस्टों, आज के लिए पस इतनी टेक निस थी, अगर आपको मेरा यह बीजाँ परसन आये हो तो वीजवी जरू लाइक करना सेर करना हो चैनल परना हो तो चैनल जरू सब्सक्कारब करना क्यूंकि मैं आपके याजीज देटा हूँ toto oh doch मिलते हैं अगले वीडियो में प्रापटाक के लिए जहिंद वंड़ मान रहा हूं